हेलो दोस्तों, आप सभी का वेलकम है P S CLASSES में। जैसा कि मैं उत्तर प्रदेश सरकार, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड, 19 सी तुलसी गंगा कॉम्प्लेक्स, विधानसभा मार्ग, लखनऊ, उत्तर प्रदेश 226001 सूचना विज्ञप्ति। बता दोस्तों, पुरुषों एवं महिलाओं के लिए उप निरीक्षक नागरिक पुलिस तथा पुरुषों के लिए प्लाटून कमांडर पीएससी एवं अग्निशमन द्वितीय अधिकारियों के पदों पर सीधी भर्ती 2021, दिनांक फरवरी 2021, संख्या पी आर पी बी दो तीन वी ट्वेंटी ट्वेंटी। बता दोस्तों कि ये जो है यहाँ पर हम डिस्कशन कर रहे हैं कि कितनी वैकेंसी आपकी यूपीएसआई में आई हुई है और उसके बारे में हमने यहाँ पर विस्तृत जो है यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पुलिस महानिदेशक उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा प्रेषित अधियाचन पत्र संख्या DG one zero six one zero zero two zero one eight C भ दिनांक पाँच आठ दो हज़ार बीस, पत्र संख्या डीजी चार एक सौ इक्कीस one zero two zero one six one nine C भ दिनांक ग्यारह एक ट्वेंटी ट्वेंटी वन तथा पत्र संख्या दस फाइव वन टेन नाइनटीन दिनांकित पाँच दो दो हज़ार इक्कीस के आधार पर उत्तर प्रदेश पुलिस में उप निरीक्षक नागरिक पुलिस प्लाटून कमांडर पीएससी एवं अग्नि अग्निशमन द्वितीय अधिकारी वेतनमान पे ब्रांड ब्रांड 9300 से 34,800 व ग्रेड पे 4200 के क्रमशः 9027, 484 एवं 23 अर्थात कुल बता दोस्तों कि 9534 रिक्त पदों जिनके श्रेणी वार विवरण निम्नवत हैं को भरने के लिए पुरुष महिला अभ्यर्थियों से महिला अभ्यर्थी केवल उप निरीक्षक नागरिक पुलिस के पद हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। उप निरीक्षक नागरिक पुलिस के पदों का श्रेणीवार विवरण बताया दोस्तों, श्रेणी संख्या अनारक्षित 3613, EWS 10% 902, अन्य पिछड़ा वर्ग 27% 2437, अनुसूचित जाति 21% 1895 एंड अनुसूचित जनजाति 2% 180। टोटल योग जो आपका हो रहा है 9027। दोस्तों कितना है? 9027। सीधी भर्ती द्वारा भरे जाने वाले पदों के सापेक्ष क्षैतिज हॉरिजॉन्टल आरक्षण का प्रतिशत है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित 2%, शासनादेश संख्या अठारह एक पंचानवे का दो पंचानवे दिनांक दस पाँच नाइनटीन नाइन्टी फाइव, पदों की संख्या 180। भूतपूर्व सैनिक 5%, शासनादेश संख्या अठारह एक पंचानवे का टी सी नाइनटीन नाइन्टी नाइन दिनांक nine nine one ninety nine four five one, महिला 20%, शासनादेश संख्या eighteen A one ninety nine का two one nine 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 अठारह सौ पाँच दिनांक छब्बीस दो दो हज़ार छब्बीस दो नाइनटीन नाइन्टी नाइन, शासनादेश संख्या अठारह एक नाइन्टी नाइन नाइन्टी नाइन का टू वन नाइनटीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन दिनांक three zero eight nineteen hundred ninety nine. जी दोस्तों देखिए शासनादेश संख्या अट्ठारह एक नाइन्टी नाइन का two twenty two thousand six दिनांक नाइन वन ट्वेंटी सेवन शासनादेश संख्या थ्री नाइन रीट का टू टू ज़ीरो वन नाइन दिनांक छब्बीस छः दो हज़ार उन्नीस माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा विशेष अनुज्ञा याचिका सिविल संख्या two three two two three two zero eight Saurav Yadav एवं अन्य बनाम उत्तर प्रदेश राज्य व अन्य से विचारित प्रकीर्ण प्रार्थना पत्र संख्या दो सौ चौंसठ एक दो हज़ार उन्नीस तथा रीट याचिका की संख्या two three seven twenty twenty में प्रदत्त व्यवस्था के अनुसार क्षैतिज आरक्षण लागू किया जाएगा। बता दें दोस्तों प्लाटून कमांडर पीएससी श्रेणी के अनारक्षित संख्या एक सौ चौरानवे, W E W S ten percent forty eight, अन्य पिछड़ा वर्ग वन थर्टी वन, अनुसूचित जाति वन जीरो वन, अनुसूचित जनजाति टेन, योग फोर हंड्रेड एटी फोर। सीधी भर्ती द्वारा भरे जाने वाले उक्त पदों के सापेक्ष क्षैतिज हॉरिजॉन्टल आरक्षण प्रतिशत समूह आरक्षण प्रतिशत का अदाविधिक अदावधिक शासनादेश व दिनांक पदों की संख्या। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित टू परसेंट शासनादेश संख्या चौदह पचासी सत्रहवीं फर्स्ट का पदों की संख्या टेन। और नेक्स्ट जो है बेटा इसमें भूतपूर्व सैनिक फाइव परसेंट शासनादेश संख्या एटीन वन नाइन्टी फाइव का टू टी सी नाइनटीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन दिनांक नाइन नाइन नाइनटीन हंड्रेड नाइन पदों की जो संख्या है ट्वेंटी फोर। अग्निशमन द्वितीय अधिकारी अनारक्षित दस, ई डब्ल्यू एस टू, अन्य पिछड़ा वर्ग सिक्स, अनुसूचित जनजाति फाइव, अनुसूचित जनजाति जीरो, योग्य तेईस। सीधी भर्ती भरे जाने वाले उक्त पदों के सापेक्ष क्षैतिज हॉरिजॉन्टल आरक्षित प्रतिशत स्वतंत्रता संग्राम सेनानी दो परसेंट और पदों की संख्या जीरो है और भूतपूर्व सैनिक फाइव परसेंट पदों की संख्या एक है। बता दें दोस्तों कि प्रथम परीक्षा के पूर्व किसी भी समय रिक्तियों की संख्या परिवर्तित हो सकती है तथा यह भर्ती किसी भी समय या भर्ती के किसी स्तर पर बिना कोई कारण बताए निरस्त की जा सकती है। उप निरीक्षक नागरिक पुलिस पुलिस प्लाटून कमांडर पीएससी और अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के पद पर चयन अभ्यर्थी की लिखित परीक्षा में प्राप्त सामान्यीकृत अंकों के श्रेष्ठता एवं उसके आवेदन पत्र में अंकित प्रथम, द्वितीय, तृतीय वरीयता क्रम ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस के आधार पर किया जाएगा। विवरण, आवेदन प्रारंभ होने की तिथि जो है एक चार दो हज़ार इक्कीस, ध्यान दीजिएगा एक चार दो हज़ार इक्कीस। आवेदन शुल्क जमा करने और आवेदन पत्र सबमिट करने की अंतिम तिथि तीस चार दो हज़ार इक्कीस रात्रि बारह बजे तक। आवेदन शुल्क इस भर्ती प्रक्रिया के लिए सभी अभ्यर्थियों हेतु आवेदन शुल्क रुपया चार सौ रुपये चार सौ मात्र निर्धारित किया गया है। अर्हताएँ राष्ट्रीय भर्ती के लिए आवश्यक है कि अभ्यर्थी भारत का नागरिक हो या तिब्बती शरणार्थी हो जो भारत में अस्थायी निवास के अभिप्राय से पहली जनवरी 1962 के पूर्व भारत आया हो। भारतीय मूल का ऐसा व्यक्ति हो जिसने भारत में अस्थायी निवास के अभिप्राय में पाकिस्तान, म्यांमार, श्रीलंका या किसी पूर्व अफ्रीकी देश, कैनेडिया, युगांडा और यूनाइटेड रिपब्लिक ऑफ तंजानिया, पूर्ववर्ती टांगानिका और जांजीबार से प्रव्रजन किया हो। दोस्तों बता दें कि शैक्षिक अर्हता की अगर हम बात करें, यहाँ पर शैक्षिक अर्हता की बात करें तो दिया उप निरीक्षक नागरिक पुलिस एवं प्लाटून कमांडर पीएससी पद के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता होनी चाहिए। और अग्निशमन द्वितीय अधिकारी पद के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से विज्ञान में स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता होना चाहिए। जी दोस्तों, एक तीन काम करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऐसी वीडियो पाने के लिए राइट साइड में बेल आइकन के बटन को दबा दीजिएगा। जी दोस्तों, यह पूरा डिस्कशन किया जा रहा है यूपीएसआई की वैकेंसी पर। टिप्पणी क्या है कि आवेदन करने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी को अपेक्षित शैक्षिक अर्हता अवश्य धारित करनी चाहिए, ध्यान दीजिएगा, तथा उसकी अंक तालिका अथवा प्रमाण पत्र उसके पास उपलब्ध होनी चाहिए। अपेक्षित शैक्षिक अर्हता हेतु परीक्षा में सम्मिलित हुए अपीयर्ड तथा सम्मिलित होने वाले अपीयरिंग अभ्यर्थी पात्र नहीं होंगे। आवेदन पत्र में प्रदर्शित शैक्षिक अर्हता की यथार्थ शुद्धता एवं सम समकक्षता को सिद्ध करने के लिए अभिलेखी साक्ष्य प्रस्तुत करने तथा दायित्व अभ्यर्थी का होगा। इस संबंध में बोर्ड का निर्णय अंतिम होगा। बता दें दोस्तों, अधिमानी अर्हताएँ, देखिए इसमें क्या है, अधिमानी अर्हताओं के कोई अंक नहीं होंगे, बल्कि दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के बराबर अंक प्राप्त करने की दशा में अधिमानी अर्हता के अभ्यर्थियों को प्रस्तर चार पॉइंट चार के अधीन वरीयता प्रदान की जाएगी। डी ओ ए सी डोएक सी नाइलीट सोसाइटी से कंप्यूटर में ओ स्तर का प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो या प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की हो या राष्ट्रीय कैडेट कोर का बी प्रमाण पत्र लिया हो। ठीक, चौथा जो है, भर्ती के लिए यह आवश्यक है कि अभ्यर्थी के दिनांक एक सात दो हज़ार इक्कीस को, एक सात से मांग रहा बेटा, एक सात दो हज़ार इक्कीस को इक्कीस वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और अट्ठाईस और अट्ठाईस वर्ष से अधिक की आयु पूर्ण न की हो, अर्थात अभ्यर्थी का जन्म एक सात नाइनटीन नाइन्टी थ्री से पूर्व तथा दिनांक एक सात दो हज़ार के पश्चात न हुआ। तो बता दें दोस्तों कि परंतु यह कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ऐसे अन्य श्रेणियों के अभ्यर्थियों की दशा में उच्चतर आयु सीमा उतने वर्ष अधिक होगी जितनी रिक्तियों की अधिक सूचना के समय अधिनियम में और लागू सरकारी आदेशों में विनिर्दिष्ट की जाए। बता दोस्तों, फाइव चरित्र, अभ्यर्थी का चरित्र ऐसा होना चाहिए कि वह सरकारी सेवा में सेवायोजन के लिए सभी प्रयुक्त प्रकार के उपयुक्त हो सके। नियुक्ति प्राधिकारी इस संबंध में अपना समाधान कर लेंगे।
और वैवाहिक प्रास्थिति सेवा में किसी पद पर नियुक्ति के लिए ऐसा पुरुष महिला अभ्यर्थी पात्र नहीं होगा जिसकी एक से अधिक पत्नियां पति जीवित हों, या ऐसी महिला अभ्यर्थी पात्र न होंगी जिसने ऐसे पुरुष से विवाह किया हो जिसकी पहले से एक पत्नी जीवित हो। परंतु सरकार किसी व्यक्ति को इस निर्णय के प्रवर्तन से छूट दे सकती है यदि उसका समाधान हो जाए कि ऐसा करने के लिए विशेष कारण विद्यमान है। शारीरिक स्वस्थता, किसी अभ्यर्थी को सेवा में नियुक्ति नहीं किया जाएगा जब तक कि मानसिक और शारीरिक दृष्टि से उसका स्वास्थ्य अच्छा न हो और वह किसी ऐसी शारीरिक दोष से युक्त हो जिससे उसे अपने कर्तव्यों का दक्षतापूर्वक पालन करने में बाधा पड़ने की संभावना हो। किसी अभ्यर्थी को नियुक्ति के लिए अंतिम रूप से अनुमोदित किए जाने से पूर्व उससे यह अपेक्षा की जाएगी कि वह चिकित्सा बोर्ड के परीक्षण में सफल हो जाए। शारीरिक रूप से विकलांग व्यक्ति भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे। भर्ती की प्रक्रिया के बारे में बात करें, ऑनलाइन लिखित परीक्षा के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, ये सबसे इम्पोर्टेंट दायरा है। और कितने घंटे की होगी आपकी परीक्षा, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। फिर बात कर लेते हैं कि पुरुषों की ऊंचाई कितना मांगा है, इन सारे विषयों पर हम बात कर लेते हैं। तो महिलाओं की क्या है, शारीरिक दक्षता की परीक्षा क्या होगी, कितनी होगी, टिप्पणी इसके बारे में सब दिया है। तो बात कर लेते हैं चिकित्सा परीक्षा कैसे है, आरक्षण व आयु सीमा में छूट किस प्रकार से मिल रही है, इन सारे विषयों पर हम लोग बात कर लेते हैं। क्षैतिज हॉरिजॉन्टल आरक्षण क्या है, ये सारी चीज़ें देखिए आपको दिख रहा है यहाँ पर। इन सब पर हम फोकस करेंगे। और आर्थिक रूप से कमज़ोर जो हैं उनके बारे में यहाँ पर भी दिया गया है। अभ्यर्थियों के महत्वपूर्ण सूचनाएं भी इसमें है, कैसे कैसे ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया के बारे में भी बताया गया है। तो ध्यान दीजिए, तिथि चरण का शुल्क शुल्क दोस्तों ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर बताई गई हैं। बोर्ड का निर्णय अंतिम होगा, ये सारी बात लिखी गई हैं। और ऑनलाइन लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम भी देखिए यहाँ पर दिया गया है, क्या क्या चीज़ें हैं पाठ्यक्रम, वो सारी विषय। तो काफ़ी वीडियो लंबी बन जाएगी, इसलिए शॉर्ट में ही हम यहाँ पर डिस्कशन करते हैं और फिर अलग से आपको सारे मानक बता करके एक वीडियो और दिया जाएगा। जी दोस्तों, तो देखिए सारी चीज़ें यहाँ पर दिया हुआ है। और आइए हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो है कितने घंटे की परीक्षा होगी, क्या मानक दिए जा रहे हैं। तो देखिए यही सारी चीज़ें हम लोग डिस्कशन कर रहे थे। अगर हम बात करें भर्ती की प्रक्रिया, यह चयन उत्तर प्रदेश उप निरीक्षक और निरीक्षक निरीक्षक नागरिक पुलिस सेवा अथवा संशोधित नियमावली 2015 सप्तम संशोधन 2020 के अधीन किया जाएगा और सप्तम संशोधन 2020 सेवा नियमावली संबंध संलग्न है। दूसरी बात अगर हम बात करें दोस्तों, तो ऑनलाइन लिखित परीक्षा का भी इसमें कार्यक्रम है। उत्तर प्रदेश उप निरीक्षक और निरीक्षक नागरिक पुलिस सेवा यथा संशोधित नियमावली 2015 सप्तम संशोधन 2020 के अनुसार ऐसे अभ्यर्थी जिनके आवेदन सही पाए जाएंगे उनसे 400 अंकों की ऑनलाइन लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। इस ऑनलाइन लिखित परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार का चार अलग अलग निम्नलिखित विषयों का प्रश्न पत्र होगा। सामान्य हिंदी सौ अंक की बताई जा रही है। मूल विधि, संविधान, सामान्य ज्ञान सौ अंक का, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा सौ अंक, मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धिलब्धि परीक्षा, तार्किक परीक्षा सौ अंक, टोटल मिलाकर के चार सौ है। ऑनलाइन लिखित परीक्षा होगी दो घंटे मतलब 120 मिनट की होगी। अभ्यर्थी की संख्या के अनुसार ऑनलाइन लिखित परीक्षा एक ही तिथि को एक से अधिक पालियों में अथवा एक से अधिक तिथियों में विभिन्न पालियों में आयोजित कराई जाएगी। प्रत्येक पालियों के प्रश्न पत्र अलग अलग होंगे। ऑनलाइन लिखित परीक्षा में एक से अधिक तिथियों या एक से अधिक पालियों में आयोजित किए जाने पर अभ्यर्थी के प्राप्तांकों का सामान्यीकरण किया जाएगा। सामान्यीकरण नॉर्मलाइजेशन में लागू किया जाएगा। इक्यू परसेंटाइल मेथड लागू किया जाएगा। बता दोस्तों कि सेवा नियमावली में सप्तम संशोधन के अनुसार ऑनलाइन लिखित परीक्षा के प्रत्येक विषय में 35 प्रतिशत अंक और कुल 50 प्रतिशत अंक प्राप्त करने में विफल रहने वाले अभ्यर्थी भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे। ध्यान दीजिएगा, सेवा नियम सेवा नियमावली में सप्तम संशोधन के अनुसार ऑनलाइन लिखित परीक्षा के प्रत्येक विषय में जो भी विषय उस पैंतीस परसेंट लाना जरूरी है। पैंतीस प्रतिशत अंक और कुल पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करने में विफल रहने वाले अभ्यर्थी प्रतिशत के लिए भर्ती के पात्र नहीं होंगे। मतलब जितना है 400 का आपको 50 परसेंट लाना जरूरी है। उसके साथ साथ प्रत्येक प्रत्येक जो आपका टोटल का 50 परसेंट और सब में जो है 35 प्रतिशत आपको लाना है। आगे बात कर लें इसमें, और परिस्थितियों के अधीन जहां कहीं इस नियम में शब्द अंक आया हो उसका तात्पर्य प्रसामान्यीकृत अंक होगा, अर्थात ऑनलाइन लिखित परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले समस्त अभ्यर्थियों के प्रत्येक विषय में मूल प्राप्तांकों का प्रसामान्यीकरण करने के पश्चात जिन अभ्यर्थियों के प्रसामान्यीकृत प्राप्तांक प्रश्न पत्र के प्रत्येक विषय में 35 प्रतिशत तथा चारों विषयों में कुल 50 प्रतिशत नहीं होंगे, वे अभ्यर्थी चयन प्रक्रिया के अगले चरण में प्रतिभाग करने हेतु अर्ह प्राप्त नहीं होंगे। तो देखिए दोस्तों, एक बहुत बड़ी चीज़ इसमें कर दिया है कि भाई जो आपके फोर पार्ट्स हैं, फोर में भी पैंतीस प्रतिशत आपको लाने ज़रूरी, मतलब सौ में पैंतीस नंबर लाना ज़रूरी होगा। अगर किसी पार्ट्स में नहीं होता है तो फिर आप इस परीक्षा से वंचित हो जाएंगे, मतलब परीक्षा आप देंगे लेकिन अगली कड़ी में आप जुड़ नहीं पाएंगे। ऑनलाइन लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम परिशिष्ट एक पर है। ऑनलाइन परीक्षा के उपरांत बोर्ड द्वारा आमंत्रित किए जाने पर अभ्यर्थी अपनी आपत्ति ऑनलाइन दर्ज करा सकते हैं। प्रश्न पत्र में किसी प्रश्न के गलत होने या प्रश्न के सभी उत्तर विकल्पों के उपयुक्त न होने पर ऐसे प्रश्नों को निरस्त कर दिया जाएगा और उनकी निरस्त प्रश्नों के अंकों का विवरण माननीय उच्चतम न्यायालय इलाहाबाद के रिट याचिका के अनुसार जो है आ, किया जाएगा। तो अभिलेखों में संवीक्षा शारीरिक मानक परीक्षा, तो ये सारी बातें हम करते हैं। ऊंचाई देखिए बता रहा शारीरिक मानक परीक्षा के मानक पुरुषों हेतु बताया है। ऊंचाई जो है सामान्य अन्य पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम जो है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर है। अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ साठ सेंटीमीटर है। सीना सामान्य अन्य पिछड़ी जातियों और अनुसूचित जनजातियों के संबंध संबंधित अभ्यर्थियों के लिए जो है न्यूनतम सीने का माप 79 सेंटीमीटर बिना फुलाने पर और कम से कम चौरासी सेंटीमीटर फुलाने पर एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए 77 सेंटीमीटर बिना फुलाने पर और फुलाने पर बयासी सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। टिप्पणी न्यूनतम पाँच सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है। अगर ऊंचाई की हम बात करें महिलाओं हेतु तो सामान्य अन्य पिछड़े वर्ग अनुसूचित जनजाति की महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम जो ऊंचाई रखी गई एक सौ बावन सेंटीमीटर और अनुसूचित जनजाति की महिला अभ्यर्थियों के लिए ऊंचाई एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है। वजन जो इनका है महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम चालीस किलो ग्राम रखा गया है। बता दोस्तों की शारीरिक दक्षता परीक्षा अभिलेखों की संवीक्षा शारीरिक मानक परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों से शारीरिक दक्षता परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी जो हर कार्य प्रकृति की होगी। शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल होने के लिए पुरुष अभ्यर्थी को ध्यान दीजिएगा, पुरुष अभ्यर्थियों को 4.8 किलोमीटर की दौड़ 28 मिनट में तथा महिला अभ्यर्थियों के लिए 2.4 किलोमीटर की दौड़ 16 मिनट में पूरी करनी आवश्यक होगी। जो अभ्यर्थी नियत समय के भीतर दौड़ पूरी नहीं कर सकेंगे वो भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे। शारीरिक दक्षता परीक्षा जिला मजिस्ट्रेट द्वारा नामित डिप्टी कलेक्टर की अध्यक्षता में गठित एवं एक समिति द्वारा की जाएगी, जिसमें जनपद के पुलिस निरीक्षक द्वारा नामित पुलिस उपाधीक्षक अध्यक्ष सदस्य होंगे अथवा आवश्यकता समिति के अन्य सदस्य जिला मजिस्ट्रेट तथा पुलिस अधीक्षक द्वारा नामित किए जाएंगे। शारीरिक दक्षता परीक्षा के आयोजन की प्रक्रिया बोर्ड की वेबसाइट पर प्रदर्शित की जाएगी। टिप्पणी, लिखित परीक्षा अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा तथा शारीरिक दक्षता परीक्षा तिथि एवं समय की सूचना यथा समय अधिसूची की जाएगी। लिखित परीक्षा अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा तथा शारीरिक दक्षता परीक्षा के प्रश्नपत्र यथासंभव बोर्ड की website S T T P dot U P P B P P dot G O V dot in पर उपलब्ध होंगे, जहां से अभ्यर्थी उसे डाउनलोड कर सकते हैं। चयन तथा अंतिम श्रेष्ठता सूची, देखिए इन सारी चीज़ों पर हम फोकस कर लेते हैं। और देखिए दिया है कि इसमें चिकित्सा भी आपको लेना है, आरक्षण व आयु सीमा में छूट, ये सारी चीज़ें दी हैं। तो काफ़ी वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए इस पीडीएफ को पाने के लिए आप हमारे जो है दिए गए टेलीग्राम चैनल, हमारा टेलीग्राम चैनल है दोस्तों, उस पर भी जा कर के आप न्यूज़ भी ले सकते हैं, सारी चीज़ें। तो आप जो है चैनल से भी जुड़िए और टेलीग्राम चैनल में भी जा सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी से यही अनुरोध है कि बहुत सारा प्यार आपको इस चैनल को मिल रहा है, इसके लिए फिर मैं तहे दिल से आपका आभारी हूँ। I am very grateful to you. दोस्तों एक लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और राइट साइड में बेल आइकन के बटन को दबा दीजिएगा और अपने साथ ही साथ अपने मित्रों को, अपने साथीगण को इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और एंड तक आपने वीडियो को देखा, thank you so much everyone.